दोस्तों, आपके फेवरेट शो उड़ारियां में आगे कहानी काफ़ी इंटरेस्टिंग होती जा रही है। नमस्कार, आप देख रहे हैं bollywood spy. दोस्तों, क्या नज़र आ रहा है प्रोमो में, चलिए बात करते हैं। दोस्तों, अब तक हमने देखा किस तरीके से बीजी को अटैक आ जाता है, जिसकी वजह से Tejo घर में होती है और बीजी की इच्छा है कि Tejo यहीं रहे। वहीं दोस्तों, Jasmine को ये बात अच्छी नहीं लगती है कि Tejo घर में आ चुकी है और fateh लेकिन सोचता है कि शायद Tejo इस घर में नहीं रुकेगी। अब दोस्तों, प्रोमो में नज़र आ रहा है कि Tejo घर पे ठहरने को मान जाती है, शायद वो बीजी की खातिर ये सब करने वाली है। वहीं दोस्तों, दिखाई दे रहा है कि Tejo fateh के पिता से पूछती है कि आखिर उसका कमरा कौन सा है, जहां पर fateh के पिता कहते हैं कि तुम्हारा तुम्हारा वाला ही कमरा है जहां तुम रहती थी। वहीं दोस्तों, fateh को ये बात अच्छी नहीं लगती है और fateh अपने पिताजी से कहता है कि आप जानते हैं ना कि मैं Tejo से प्यार नहीं करता हूँ। इस पर fateh के पिता कहते हैं कि Tejo को मैं अपनी बेटी बनाकर घर में लाया हूँ, तुम्हें और Jasmine को अगर प्रॉब्लम है तो तुम दोनों इस घर से जा सकते हो। वहीं दोस्तों, अगले सीन में दिखाई देता है कि Tejo घर के अंदर आती है और fateh और Jasmine घर के बाहर जाते हैं। यानी कि दोस्तों, ऐसा लग रहा है कि fateh और Jasmine को अब घर छोड़ना होगा और शायद वो आने वाले एपिसोड में ये घर छोड़ भी देंगे और Tejo अब इस घर में रहेगी, यानी कि अपने ससुराल में ही बेटी बनकर रहेगी। इस ट्विस्ट के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए bollywood spy.